अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम है तैयबा और आप देख रहे हैं Audio Visual Books. किताब का नाम है Bostan e Saadi, मुसन्निफ़ हैं Sheikh Saadi रहमतुल्लाह अलैह। इस किताब का इब्तदाइया हमने देखा है। आइए आज इस किताब का बाकायदा आगाज़ करते हैं। अल्लाह ताला की हम्दो सना किताब का पहला चैप्टर है। आइए शुरू करते हैं। अल्लाह ताला के नाम से आगाज़ है जो जहान को कायम रखने वाला और जान को पैदा करने वाला है। ऐसा हकीम है कि बात को ज़बां पे पैदा फरमा देता है। मददगार और मालिक को बख्शिश फरमाने वाला है। दुआ कबूल करने वाला, गुनाह बख्शने वाला और करम फरमाने वाला है। ऐसा इज़्ज़त देने वाला है कि जो कोई उसके दर से फिर गया उसको कोई भी इज़्ज़त ना दे सका। बड़ी बड़ी अज़मतों वाले बादशाह उसकी बारगाह में झुके हुए हैं। गुनाहगारों को जल्दी नहीं पकड़ता और ना ही ज़ालिमों को जब वो तौबा कर लें अपनी बारगाह से भगाता है। अगर बंदे की नाफरमानी की वजह से गज़बनाक होता है तो जब बंदा नाफरमानी छोड़ देता है तो अल्लाह भी उसकी कहानी लपेट देता है। अगर कोई शख्स अपने बाप को तंग करे तो बाप नाराज़ हो जाए। किसी रिश्तेदार को सताओ तो वो बेगानों का सा सलूक करे। नौकर अगर काम चोर हो जाए तो मालिक नाराज़ हो जाए। दोस्त अगर दोस्ती में कमी करे तो दोस्त छोड़ जाते हैं। लश्करी अगर मुल्क की खिदमत छोड़ दे तो बादशाह उससे बेजार हो जाए। लेकिन इस माल को मुल्क अल्लाह ने कभी हमारी गुनाहगारी की वजह से हम पर रिज़्क के दरवाज़ा बंद नहीं की फरमाया। उसके इल्म की वुसअतों का ये आलम है कि दो जहां उसके इल्म के समंदर के सामने एक कतरे की हैसियत रखते हैं। गुनाहगारों को गुनाह करता देख कुदरत होने के बावजूद पर्दा पोशी फरमाता है। सारी ज़मीन उसका दस्तरख्वां है जिस पे दुश्मन और दोस्त सब पल रहे हैं। अगर वह ज़ालिम को पकड़ ले तो उसके कहर से इस ज़ालिम को कौन बचाए। उसकी ज़ात मुद मुकाबिल और हम जिनसे पाक है। उसकी हुकूमत जिनों इंस की ताबेदारी से बेनियाज है। हर कोई उसके हुक्म का पाबंद है, चाहे वो इंसान है या दरिंद, परिंद, चरिंद या मोर व मग्ज़। उसने सखावत का ऐसा दस्तरख्वान बिछाया हुआ है कि कोह काफ में रहने वाला परिंदा भी रोज़ी से महरूम नहीं। मखलूक के काम संवारने वाला करीम और मेहरबान है, अलीम बज़ातुस्सुदूर है और सबका मुहाफ़िज़ है। खुदी व किबरियाई सिर्फ उसकी ज़ात को ज़ेबा है, क्योंकि उसका मुल्क बाकी है और वह ख़ुद गनी है। किसी के सरताज रखता है और किसी को तख्त से उतार कर तख्ते पर चढ़ा देता है और मिट्टी में मिला देता है। कोई उसकी अता से नेक बख्ती की टोपी पहने हुए है तो कोई बदबख्ती की गडरी में है।
खलीलुल्लाह पे आग को गुलजार कर रहा है तो कलीमुल्लाह के दुश्मन को दरियाए नील में गर्क कर रहा है। वो इसके करम का मज़हर है तो ये इसकी नाराज़गी का निशाना। पर्दे में होकर बदकारों को देखता है और उनकी पर्दा पोशी फरमाता है। अगर सिर्फ डराने धमकाने के लिए ही अपने हुक्म की तलवार सौंपते तो मुकर्रब फरिश्ते भी गूंगे बहरे हो जाएं, और अगर करम की आवाज़ लगा दे तो शैतान को भी रहमत की उम्मीद लग जाए कि मैं भी उसके करम से महरूम नहीं रहूँगा। उसकी अजीम बारगाह में बड़े बड़ों ने बुजुर्गी की टोपियाँ उतार रखी हैं। उसकी रहमत उज्ज वालों के लिए बहुत है। सीनों के राज जानता है, बुलंदी और पस्ती का निगहबां और रोज़े जज़ा का मालिक है। कोई उसकी बंदगी से बेनियाज नहीं और ना कोई उसके हुक्म पर एतराज़ कर सकता है। कदीम है, नेकी करने वाले की कदर फरमाता है, तकदीर के कलम से रहम मादर में तस्वीर साजी फरमाता है। मशरिक से मगरिब की तरफ चांद और सूरज को चला दिया और ज़मीन को पानी पे बिछा दिया, और जब ज़मीन पानी पे ठहर ना सकी तो उस पे पहाड़ों की मीखें गाड़ दी। पानी की बूंद को परी पैकर बनाने वाला भला पानी पे ऐसी तस्वीर कशी कौन कर सकता है सिवाय उसके। उसने पत्थरों में लाल और फिरोज़े रख दिए, सब्ज़ शाख में से सुर्ख फूल निकाल दिए। बादल से कतरा समंदर की तरफ गिराता है और पुश्त से नुतफ़ा रहम मादर में डालता है। उस कतरे से चमकदार मोती बनाता है और इस नुतफ़े से सरोकद सूरत बनाता है। ज़र्रे ज़र्रे को जानता है, ज़ाहिर और बातिन उसके आगे बराबर हैं। सांप और चींटी तक को रोज़ी देता है, अगरचे वो कितने ही आजिज़ हों। इसके हुक्म से अदम को वजूद मिला, भला इसके सिवा नेस्त को हिस्त करना कौन जानता है। फिर सबको मादूम करने के बाद महशर में जमा फरमाएगा। इसके माबूद होने पर सारा जहान मुत्तफ़िक है, अगरचे इसकी हकीकत समझने से कासिर है। इंसान को इसके जलाल के सिवा कुछ सुझाई नहीं देता और आँख को उसके जमाल के सिवा कुछ नज़र नहीं आता। वहम का परिंदा इसकी ज़ात की बुलंदियों तक रसाई नहीं रखता और फ़हम का हाथ उसके सफ़ात के दामन को नहीं छू सकता। इस भंवर में कई कश्तियाँ डूब गईं कि उनका एक तख्ता भी किनारे न लग सका। मैं सादी कितना ही अरसा इस राह में गुमसुम बैठा रहा। अचानक दहिश्त ने मुझे झंझोड़ा कि उठ, क्योंकि अल्लाह का इल्म तो कायनात को घेरे हुए है। तेरे तेरा क़यास उस पे हावी नहीं हो सकता। ना अक़ल उसकी ज़ात की हकीकत को पा सके और ना फ़िक्र उसकी सफ़ात की गहराई तक पहुंच सके।
बलागत में सोहबान सोहबान बिन वाइल मशहूर फ़सीह बलीग एक शख्स का मुकाबला तो हो सकता है, लेकिन उसकी ज़ात पाक का, उसकी ज़ात पाक की कुनाह तक कोई नहीं पहुंच सकता। ख़ासुल ख़ास लोगों ने भी अगर इस मैदान में घोड़े दौड़ाए हैं तो ला उहमिनी हमारे बे बस से बाहर है कहकर अपनी बेबसी का एतराफ़ किया है, क्योंकि हर जगह घोड़ा घोड़ा नहीं दौड़ाया जा सकता, किसी जगह ढाल गिरानी भी पड़ती है। अगर उसकी मदद से कोई कामयाब हो भी गया, अगर उसकी मदद से कोई कामयाब हो भी गया तो वापसी का रास्ता उस पर बंद कर दिया गया, क्योंकि इस महफिल में जिसको पैमाना मिलता है उसमें बेहोशी की दवाई भी मिली हुई होती है। एक बाज की आंखें दोख्ता हैं तो दूसरे की आंखें खुली और पर जले हुए हैं। क्या किसी को कारून के ख़जाने तक का रास्ता मिला? और अगर किसी को मिला तो फिर उसकी वापसी का रास्ता ना मिला। मैं सादी तो इस खूनी दरिया की मौजों में गर्क हो गया हूँ, क्योंकि इससे कोई भी कश्ती सलामत ना ले जा सका। अगर तू भी चाहता है कि इस मैदान को तय करे तो पहले अपने घोड़े के पाँव काट दे, अपने शीशा दिल को आहिस्ता आहिस्ता सफाई करता रह, शायद कि इश्क की खुशबू तुझे मस्त कर ही दे और अहद अलस्त का तलबगार कर दे। फिर तो इस रास्ते को तलब के पाँव के साथ तय कर सकेगा और मोहब्बत के परों के साथ परवाज़ नसीब होगी, ख़यालात के पर्दों को चाक कर, ताकि इसके जलाल के सिवा कोई पर्दा ना रहे। अकल की सवारी की बाग हैरत ने पकड़ी और कहा कि रुक जा। अकल की सवारी की बाग हैरत ने पकड़ी और कहा कि रुक जा, तू जानती नहीं कि इस समंदर में दाई आज़म अल्लाह के हबीब के सिवा कोई नहीं गया और वो शख्स गुम हो गया जो उनके पीछे ना चला। जो लोग उनकी राह से फिर गए, अगरचा बहुत चले मगर परेशान ही हुए। खिलाफे पैगंबर किसे राह गुज़ीद, को हरगज़ बमंजिल न ख़वाहिद रसीद। मपंदार सादी के राह सफ़ा तवा रफ्ते जज़बर पे मुस्तफ़ा। जो अल्लाह के सिवा के रास्ते पर ना चला कभी मंजिल तक ना पहुंचा। ऐ सादी, कभी ना समझना कि मार्फत का रास्ता मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैरवी के बगैर भी तय हो सकता है।
हमद है उस ज़ात को जिसने मुसलमान कर दिया। हमद है उस ज़ात को जिसने मुसलमान कर दिया, इश्क सुल्तान जहान सीना में पिन्हा कर दिया। जलवा ज़ेबा ने आईना को हैरान कर दिया, मेहरो माह को इनके तलवों ने पशेमा कर दिया। ऐ शेह लौलाक तेरी आफरनिश के लिए हक ने लफ्ज़ कुन से पैदा साज़ो सामा कर दिया। क्या कशिश थी सरवर आलम के हुस्न पाक में, सैकड़ों कुफार को दम में मुसलमान कर दिया। हो गई काफूर ज़ुल्मत दिल मुनव्वर हो गए, हो गई काफूर ज़ुल्मत दिल मुनव्वर हो गए, जिस तरफ भी उसने अपना रुए ताबा कर दिया। नेमते कौनैन देकर उसके दस्ते पाक में दोनों आलिम को खुदा ने उनका मेहमा कर दिया। याद फरमा कर कसम हक ने ज़मीन पाक की खाके नाले मुस्तफ़ा को ताजे शहां कर दिया। दूर ही से सब्ज़ गुंबद की झलक को देख कर, दूर ही से सब्ज़ गुंबद की झलक को देख कर आशिकों ने टुकड़े टुकड़े जेबो दामा कर दिया। इस अरब के चांद का जलवा मुझे दरकार है, उस अरब के चांद का जलवा मुझे दरकार है, जिसने हर ज़र्रे को अपने माहे ताबा कर दिया। सैकड़ों मुर्दा दिलों को रूए इमां बख्श कर, सैकड़ों मुर्दा दिलों को रूए इमां बख्श कर, जिंदा जावेद ए ईसा ए दौरा कर दिया। गिरिया उज़ारी ने रातों को तेरी अब्रे करम, मिसले कुल सुबह क़यामत हमको खंदा कर दिया। या रसूल अल्लाह अग़िसनी है वक्त इमदाद का, नफ्स काफिर ने मुझे बेहद परेशान कर दिया। है जमील कादरी पे फ़ज़ल अल्लाह और रसूल, तेरा मुर्शिद हज़रत अहमद रज़ा ख़ां कर दिया। अस खुदा ना खिलाफ दुश्मन व दोस्त, कि दिले हर दूध तसरीफ़ ओस्त, गरचा तीर अज़ कमान में गज़द, अज़ कमा दार बेने अहले खिर्द। सुनने का शुक्रिया। अगले सफ़हात अगली नशिस्त में। शुक्रिया।